हेलो एवरिवन तो आप सब पस्वावता हमारी पैनल एजुटेन्मेंट हमें तो आज के 10 जी के कोश्चन आज का हमारा सबसे पहला कोश्चन है राजास्थान के मैदानों के उप्जाउच छेत्र को निम लिकित में से किस नाम से जाना जाता है तो आपके पास ओप्शन है ध हमें उत्तर देने के लिए अगर उत्तर पता है तो कमेंट में फटा पत्र उत्तर पता है तो इसका उत्तर है ओप्शन सी रोही अब हमारा कोश्चन नमबर दो है राजास्थान में खेतेडी की ख़दाने निम लिकित में से किस के लिए प्रसिद है तो आपके पास ओप्श आपको पास अब सिर्फ 5 सेकेंड का समय उत्तर देने के लिए अगर कर पता है तो कमेंट फटा-फट से उत्तर बताएं तो इसका उत्तर है option D को पर अब हमारा question number 3 है राजस्थान का साब्दी कर्थ क्या है तो अब option A रेट की भूमी, option B राजाओ की भूमी, option C उगते सूरज की भूमी या option D मुक्त की भूमी तो आपको पास अच्छल 5 सेकेंड का समय उत्तर देने के लिए तो इसका उत्तर है option B राजाओ की भूमी, अब हमारा question number 4 है राजस्थान का कुल 6 त्रफल कितना है तो आपको पास option है तो आपको पास अच्छल 5 सेकेंड का समय उत्तर देने के लिए तो इसका उत्तर है option C 3,42,249 किलो मीर्टर अब हमारा question number 5 है राजस्थान में कौन सा मरुस्थल इस्तित है तो option A सहारा रेगिस्थान, option B काला हारी मरुस्थल, option C थार रेगिस्थान या option D गोबी मरुस्थल तो आपको पास सिर्फ 5 सेकेंड के समय उत्तर देने के लिए तो इसका उत्तर है option C थार रेगिस्थान, अब हमारा question number 6 है पाकिस्थान का कौन सा प्रांत राजस्थान के पश्ची में इस्तित है तो option A बाल्टी रेगिस्थान, option B सिंधी, option C बलूची इस्तान, या option D गिल्गिस्थान तो आपको पास सिर्फ 5 सेकेंड के समय उत्तर देने के लिए तो इसका उत्तर है option B सिंधी, अब हमारा question number 7 है थार मरुस्थल का अन्य लोग प्रियर नाम क्या है तो option A, Silk Desert, option B, Death Valley, option C, शांतर रेगिस्थान, या option D, Great Indian Desert तो आपको पास सिर्फ 5 सेकेंड के समय उत्तर देने के लिए तो इसका उत्तर है option D, Great Indian Desert अब हमारा question number 8 है राजस्थान कितने भारतिये राजियों की सीमा साजा करता है तो option A, 4 राजे, option B, 5 राजे, option C, 3 राजे, जा option D, 7 राजे तो आपको पास सिर्फ 5 सेकेंड के समय उत्तर देने के लिए तो इसका उत्तर है option B, 5 राजे अब हमारा question number 9 है कौन सा अक्षान्स राजस्थान से होकर गुजरता है option A, भू मध्य रेखा, option B, मकर रेखा, option C, आर्कितिक सर्कल, या option D, करक रेखा तो आपको पास सिर्फ 5 सेकेंड के समय उत्तर देने के लिए उत्तर है option D, करक रेखा, अब हमारा question number 10 है आज का last question राजस्थान का एक मात्व हेली स्टेशन कौन सा है? option A, माउंट आबू, option B, योगी मट्टी, option C, विल्सन हेल्स, या option D, पैथल, मल तो अब आपको पास सिर्फ 5 सेकंड समय उत्तर देने के लिए तो इसका उत्तर है option A, माउंट आबू, ये थे आज का हमारे 10 G कोर्शन, तो आई हो कि आप लोगों ने अब भी आते हैं तो आपको पास time to time पहुंचती रहें वावा मिलेंगा आपसे नेक्ट्ट वीडियो में तब तक लिए बाई, टेक्टियर